नमस्कार, जून में अभी अभी मानवितिहास के सबसे बड़े चुनावों में भारत के लोगों ने मुझे लगातार तीसरी बार सेवा का उसर दिया है और आज मैं इसी वन सिच्ट अफ हुमेनिटी की आवाज आप तक पहुंचाने यहां आया हूँ फ्रेंड्स जब हम ग्लोबल फ्यूचर की बात कर रहे हैं तो हुमन सेंट्रिक एप्रोच शर्वप्रथम होनी चाहिए सस्टेनेबल डेवलप्मेंट को प्राथिक्ता देते हुए हमें मानव कल्यान, फूड, हेल्च सिक्यूरिटी यह भी सुनिश्चित करनी होगी भारत में 250 मिलियन लोगों को गरीवी से बहार निकाल कर हमने यह दिखाया है कि सस्टेनेबल डेवलप्मेंट कैन बी सक्सेस्फुल सक्सेस का हमारा यह अनुभव हम ग्लोबल साउथ के साथ साजा करने के लिए तयार है Friends, success of humanity lies in our collective strength, not in the battlefield. और बैश्विक शान्ती एवं विकास के लिए ग्लोबल संस्थाओं में रिफॉर्म्स आवशक है Reform is the key to relevance African Union को नई दिल्ली समीट में G20 की स्थाई सदस्यता इसी दिशा में एक महत्वपों कदम था वैश्विक शान्ती और सुरक्षा के लिए एक तरफ आतंक्वाज जैसा बड़ा खत्रा है तो दूसरी तरफ Cyber, Maritime, Space जैसे अनेक संगर्ष के नाए नए-नए मैदान भी बन रहे है इन सभी विशहों पर मैं जोर देकर कहूंगा कि ग्लोबल एक्षन मस्ट मैच ग्लोबल एम्बिशन फ्रेंट्स टेक्नोलोजी के सेफ और रिस्पोंसिबल यूज के लिए बैलेंस रेगुलेशन की आवशक्ता है हमें ऐसी ग्लोबल डिजिटल गवर्नेंस चाहिए जिसमें राष्ट्रिय संप्रभूता और अखंडता अक्षुन रहे डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्ट्रक्टर शुड़ बी ब्रीज नॉट अब बैरियर ग्लोबल गुड के लिए भारत अपना डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्ट्रक्टर पूरे विश्व से साजा करने के लिए तयार है फ्रेंड्स भारत के लिए वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर एक कमिट्मेंट है यही कमिट्मेंट हमारे वन अर्थ वन हेल्थ और वन संग वन वर्ल्ड वन अर्ट झाल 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 झाल